नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। हम आज अपने इस वीडियो में उत्तरप्रदेशसरकार, उत्तरप्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड द्वारा यूपीएसआई भर्ती के लिए जो नोटिफिकेशन आया है उसकी इम्पोर्टेंट बातें बताएंगे। तो अब बिना देर किए हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस नोटिफिकेशन में कुल तीन प्रकार की भर्तियों के बारे में बताया गया है। सबसे पहली भर्ती यूपीएसआई जो सिविल पुलिस है, थाने में जो रहती है, उसकी भर्ती है। दूसरी भर्ती है प्लाटून कमांडर की, और जो तीसरी भर्ती है अग्निशमन द्वितीय अधिकारी की है। तो कुल इसमें रिक्त पद है नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस, जिसमें क्रमशः नौ हज़ार सत्ताईस, चार सौ चौरासी एवं तेईस भर्तियां हैं। और इस भर्ती में पुरुष और महिला अभ्यर्थी दोनों भर सकते हैं, और महिला अभ्यर्थी केवल उप निरीक्षक नागरिक पुलिस पद हेतु केवल आवेदन कर सकती हैं। यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन किया जाएगा और इसमें जितनी संख्याएं सीट हैं वो आपको बताते हैं। जो अनरिजर्व्ड हैं वह हैं छत्तीस सौ तेरह सीटें, और जो रिजर्व हैं अब उनके बारे में बताते हैं। तो E W S economic weaker section में नौ सौ दो सीटें हैं। अन्य पिछड़ा वर्ग ओ बी सी में सत्ताईस परसेंट, जिसमें कुल चौबीस सौ सैंतीस सीटें हैं। अनुसूचित जाति एस सी इक्कीस परसेंट रिजर्वेशन, जिसमें कुल अट्ठारह सौ पंचानवे सीटें हैं। अनुसूचित जनजाति दो परसेंट, जिसमें कि कुल एक सौ अस्सी सीटें हैं। टोटल मिला करके इसमें नौ हज़ार सत्ताईस सीटें हैं। उसके बाद यहाँ पे हॉरिजॉन्टल आरक्षण, जिसमें कि स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित जो है उनका आरक्षण दो परसेंट का है, कुल पद हैं एक सौ अस्सी। भूतपूर्व सैनिकों के लिए पाँच परसेंट का आरक्षण, कुल पद हैं चार सौ इक्यावन। महिलाओं के लिए है इसमें बीस परसेंट, कुल पद हैं इनमें अट्ठारह सौ पाँच, जो पूरा पद है नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस, उसमें से अट्ठारह सौ पाँच जो पद हैं वो केवल और केवल महिलाओं के लिए रिजर्व है बीस परसेंट। आगे बढ़ते हैं, दूसरी भर्ती है प्लाटून कमांडर पी ए सी, इसकी संख्या है चार सौ चौरासी कुल। इसमें अनारक्षित जो अनरिजर्व हैं वो एक सौ चौरानवे, ई डब्ल्यू एस वालों के लिए दस परसेंट है अड़तालीस सीटें, ओ बी सी वालों के लिए एक सौ इकतीस सीटें, एस सी वालों के लिए एक सौ एक सीटें, एस टी वालों के लिए दस सीटें, कुल मिलाकर के चार सौ चौरासी सीटें। और इसमें भी स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित दो परसेंट दस सीटें इसमें हैं, भूतपूर्व सैनिकों के लिए पाँच मतलब चौबीस सीटें।
और अगली भर्ती है अग्निशमन द्वितीय अधिकारी की, जिसमें अनारक्षित सीटें जो हैं वह है दस, ई डब्ल्यू एस सीटों की संख्या है दो, ओ बी सी सीटों की संख्या है छः, एस सी सीटों की संख्या है पाँच और एस टी सीटों की संख्या शून्य है। पूरा मिला करके इसमें तेईस आए हैं। तो ये पूरा जो भर्ती है ये पूरा मिला करके होती है नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस भर्तियाँ। इसमें भी वही है, स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के लिए दो परसेंट, जिस कोई सीट नहीं इसमें, भूतपूर्व सैनिकों के लिए पाँच, इसमें एक सीट है पूरा मिला करके। आगे बढ़ते हैं। ऑनलाइन आवेदन के समय सारणी मतलब टाइम टेबल क्या है आपको बताते हैं। एक अप्रैल 2021 से ये स्टार्ट हो जाएगा ऑनलाइन आवेदन और इसका लास्ट डेट है शुल्क जमा करने का और आवेदन को सबमिट करने का 30 अप्रैल 2021 रात्रि 12 बजे तक। अब हम आपको आगे बताते हैं आवेदन शुल्क कितना है। तो सभी अभ्यर्थियों के लिए, चाहे वो पुरुष हों चाहे महिला हो चाहे कोई कैटेगरी हो, OBC, general, SC, ST, सभी के लिए चार सौ रुपये हैं और यह निर्धारित किया गया है चार सौ रुपये। एलिजिबिलिटी क्या होगी ये आपको बता देते हैं। तो सबसे पहले भारत का नागरिक होना चाहिए या फिर तिब्बती शरणार्थी हो जो भारत में स्थायी निवास के अभिप्राय से पहली जनवरी 1962 के पूर्व भारत आया हो, या तीसरी है भारतीय मूल का ऐसा व्यक्ति हो जिसने भारत में स्थायी निवास के अभिप्राय से पाकिस्तान, म्यांमार, श्रीलंका या किसी पूर्व अफ्रीकी देश केनिया, युगांडा और यूनाइटेड रिपब्लिक ऑफ तंजानिया, पूर्ववर्ती तंजानिका और जांजीबार जो है वहाँ से प्रयोजन किया हो। ये सभी लोग एलिजिबल हैं इस फॉर्म को भरने के लिए। और जो उत्तर प्रदेश राज्य का हो उनके लिए फॉर्म आप भर सकते हैं, उनको रिजर्वेशन मिलेगा। शैक्षिक योग्यता क्या होना चाहिए? उप निरीक्षक नागरिक पुलिस एवं प्लाटून कमांडर पीएससी पद के लिए जो शैक्षिक योग्यता होनी चाहिए वो है भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से स्नातक या सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई कॉलेज हो, वहाँ से आप ग्रेजुएट होना चाहिए आपको। दूसरा है अग्निशमन द्वितीय अधिकारी पद के लिए एलिजिबिलिटी है भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से विज्ञान में ग्रेजुएट उपाधि हासिल होना चाहिए या उसके समकक्ष कोई आपके पास डिग्री होना चाहिए।
आगे बढ़ते हैं। आगे दिया गया है कि वे अभ्यर्थी जो ग्रेजुएशन फाइनल ईयर में हैं, यानी कि अभी परीक्षा में अपीयर्ड हुए हैं, वो भी इसका फॉर्म भर सकते हैं। यदि वो फॉर्म भरने की लास्ट तिथि तीस अप्रैल के पहले तक ग्रेजुएट हो जाते हैं। यदि वो ग्रेजुएट हो जाएंगे तो वो योग्य हैं, यदि ग्रेजुएट नहीं हो पाते हैं तीस अप्रैल के पहले तो वो अयोग्य होंगे। आगे बढ़ते हैं। इसमें आयु बताई गई है। भर्ती के लिए आवश्यक है कि अभ्यर्थी ने दिनांक एक जुलाई 2021 को 21 वर्ष की आयु प्राप्त कर ली हो और 28 वर्ष से अधिक की आयु पूर्ण न की हो, अर्थात अभ्यर्थी का जन्म दिनांक 1 जुलाई 1993 से पूर्व तथा दिनांक 1 जुलाई 2000 के पश्चात न हुआ हो। और एससी, एसटी और ओबीसी वालों के लिए पाँच साल की और छूट दी जाएगी अधिकतम उम्र में। आगे इसमें बताया गया है चरित्र के बारे में। अभ्यर्थी का चरित्र ऐसा होना चाहिए कि वह सरकारी सेवा में सेवा आयोजन के लिए सभी प्रकार से उपयुक्त हो सके। वैवाहिक परिस्थिति, सेवा में किसी पद पर नियुक्ति के लिए ऐसा पुरुष या महिला अभ्यर्थी पात्र नहीं होगा जिसकी एक से अधिक पत्नियां या पति जीवित हो। ऐसी महिला अभ्यर्थी पात्र न होगी जिसने ऐसे पुरुष से विवाह किया हो जिसकी पहले से ही एक पत्नी जीवित हो। परंतु सरकार किसी व्यक्ति को इस नियम के प्रवर्तन से छूट दे सकती है यदि उसका समाधान हो जाए। शारीरिक स्वच्छ स्वस्थता, इसमें वह कैंडिडेट ऐसे जो कि कोई ऐसे शारीरिक दोष से युक्त हो जिससे वह अपने कर्तव्यों का दक्षतापूर्वक पालन करने में बाधा पड़ने की संभावना हो तो वह अयोग्य होगा। भर्ती की प्रक्रिया, यह चयन उत्तरप्रदेश उप निरीक्षक और निरीक्षक नागरिक पुलिस मतलब सिविल पुलिस सेवा यथा संशोधित नियमावली 2015 सप्तम संशोधन 2020 के अधीन किया जाएगा। और इसकी परीक्षा ऑनलाइन होगी, लिखित परीक्षा। और यहाँ पे विषय दिए गए हैं, तो विषय हैं आपके सामान्य हिंदी सौ अंकों का, मूल विधि या संविधान या सामान्य ज्ञान वो सौ अंकों का, संख्यात्मक मानसिक योग्यता परीक्षा मतलब मैथ का सौ अंकों का, मानसिक अभिरुचि ये है आपका सौ अंकों का, रीजनिंग जो है आपका सौ अंकों का आएगा, कुल मिलाकर के चार सौ अंकों का होगा आपका। और परीक्षा की अवधि होगी दो घंटे मतलब 120 मिनट की होगी।
एक से अधिक पालियों में यह कराया जाएगा और इसके रिजल्ट में नॉर्मलाइजेशन होगा, मतलब कि जो रिजल्ट आएगा इसमें नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया होगी, जिसमें क्योंकि अलग-अलग पाली में आयोजित किया जा रहा है परीक्षा, तो सबके नंबर को कठिन या सरल विषय को एग्जाम को देखते हुए उस हिसाब से नंबर दिया जाएगा और इसमें इक्वी परसेंटाइल मेथड लागू किया जाएगा। और इसमें आगे दिया गया है कि सभी विषयों में पैंतीस परसेंट मिनिमम अंक अनिवार्य होगा और टोटल जो है पचास प्रतिशत अंक प्राप्त करने होंगे, नहीं तो आप उसके बाद आपको मेरिट लिस्ट में नहीं गिना जाएगा यदि आप इसको करने में विफल रहते हैं तो। आगे बढ़ते हैं हम, इसमें आगे पाठ्यक्रम भी दी गई है। इसमें आगे दिया गया शारीरिक मानक परीक्षण के मानक पुरुषों हेतु क्या है आपको बता देते हैं। तो ऊंचाई एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर न्यूनतम है जनरल, ओबीसी और एससी वालों के लिए। एसटी वालों के लिए 160 सेंटीमीटर न्यूनतम है। और सीना जनरल, ओबीसी और एससी वालों के लिए 79 सेंटीमीटर बिना फुलाए और कम से कम चौरासी सेंटीमीटर फुलाने पर एवं एसटी वालों के लिए सतहत्तर सेंटीमीटर बिना फुलाने और फुलाने पर बयासी सेंटीमीटर से कम नहीं होगा। न्यूनतम पाँच सेंटीमीटर सीने का फुलाव अनिवार्य है। तो ये हुआ ऊंचाई और सीना पुरुषों के लिए। महिलाओं के लिए क्या है हम आपको बताते हैं। तो महिलाओं के लिए जो हाइट है वो है 152 सेंटीमीटर्स और ये हुआ 152 सेंटीमीटर जनरल, ओबीसी और एससी वालों के लिए। एसटी वाले महिलाओं के लिए एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर है। और वज़न, महिला अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम वजन 40 किलोग्राम होना चाहिए। शारीरिक दक्षता परीक्षा ये हम आपको बताते हैं। तो पुरुषों के लिए 4.8 किलोमीटर की दौड़ 28 मिनट में तथा महिलाओं के लिए 2.4 किलोमीटर की दौड़ 16 मिनट में अवश्य पूरी करनी होगी। जो अभ्यर्थी नियत समय के भीतर दौड़ पूरी नहीं करेंगे वे भर्ती के लिए पात्र नहीं होंगे। आगे बढ़ते हैं हम। आगे यहाँ पे दिया गया है मेडिकल एग्जामिनेशन, चिकित्सा परीक्षा। तो चिकित्सा परीक्षा मुख्य चिकित्सा अधिकारी द्वारा गठित चिकित्सा परिषद द्वारा चिकित्सा मैनुअल व पुलिस भर्ती चिकित्सा परीक्षा प्रपत्र के अनुसार की जाएगी। चिकित्सा परीक्षण में असफल पाए गए अभ्यर्थियों को नियुक्ति प्राधिकारी द्वारा अनुपयुक्त घोषित किया जाएगा और ऐसी रिक्तियों को अग्रेतर चयन के लिए आगे ले जाया जाएगा।
आरक्षण व आयु सीमा में छूट, तो जो अभ्यर्थी आरक्षण और आयु सीमा में छूट चाहते हैं उनके लिए यहाँ पर दिया गया है। अनुसूचित जाति वालों को 21% आरक्षण है और अधिकतम आयु सीमा में छूट 5 वर्ष है और उनके उसके लिए उनको जाति प्रमाण पत्र का उनको अपना सबमिट करना होगा और प्रारूप 2 में दिया गया हुआ वहाँ से आप देख सकते हैं किस प्रकार का जाति प्रमाण पत्र बनाना होगा। अनुसूचित जनजातियों के लिए 2% का आरक्षण है, 5 वर्षों का छूट है। ओबीसी वालों के लिए 27% का आरक्षण है, 5 वर्षों की छूट है। ईडब्ल्यूएस वालों के लिए 10% का आरक्षण है, लेकिन छूट नहीं है उनके लिए अधिकतम आयु सीमा में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पे कुछ और महत्वपूर्ण बातें दी गई हैं। ओबीसी वालों के लिए जाति प्रमाण पत्र प्रारूप 1 में आपको मिल जाएगा। 1 अप्रैल 2020 या उसके बाद का होना चाहिए, परंतु अभ्यर्थी द्वारा इस भर्ती हेतु आवेदन करने की तिथि तक निर्गत होना चाहिए, मतलब कि 30 अप्रैल तक अभी के लिए, उससे पहले का होना चाहिए। ईडब्ल्यूएस वालों के लिए भी वही है सेम, 1 अप्रैल 2020 के बाद और 30 अप्रैल 2021 के पहले तक का होना चाहिए। आयु सीमा या आरक्षण का छूट का लाभ चाहने वाले उत्तर प्रदेश के आरक्षित श्रेणी के अभ्यर्थी आवेदन में अपनी श्रेणी अवश्य अंकित करें तथा निर्धारित प्रारूप पर सक्षम अधिकारी द्वारा जारी प्रमाण पत्र आवेदन करने से पूर्व प्राप्त कर लें एवं जब उनसे अपेक्षा की जाए तब उसे प्रस्तुत जरूर करें। यदि कोई अभ्यर्थी एक से अधिक श्रेणी में आरक्षण का दावा करता है तो केवल उसे एक ही आरक्षण का लाभ मिलेगा, जो कि उसके लिए ज़्यादा लाभकारी होगा। ऐसे पुरुष अभ्यर्थी जो उत्तर प्रदेश का मूल निवासी प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने में असफल रहते हैं, उन्हें अनारक्षित श्रेणी का अभ्यर्थी मानते हुए विचार किया जाएगा। ऐसे अभ्यर्थियों को उनकी श्रेणी के अंतर्गत आरक्षण का लाभ नहीं दिया जाएगा तथा उनके द्वारा ऑनलाइन लिखित परीक्षा में प्राप्त प्रसामान्यीकृत अंक अनारक्षित क्षेत्र के कट ऑफ से कम होने की दशा में उन्हें भर्ती प्रक्रिया के अगले चरण में सम्मिलित नहीं किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे कुछ और महत्वपूर्ण सूचनाएं दी गई हैं। ऑनलाइन आवेदन करते समय अभ्यर्थी के पास यथा अपेक्षित निम्नलिखित अभिलेख होने के अनिवार्य हैं, जो अभ्यर्थी द्वारा आवेदन करते समय स्कैन कर आवेदन पत्र के साथ अपलोड या अटैच किए जाएंगे। सबसे पहला है स्नातक उपाधि अंक प्रमाण पत्र या फिर प्रमाण पत्र, और दूसरा है अधिमानी अर्हता संबंधी अभिलेख यदि कोई हो तो।
और यहाँ पे कुछ और दिए गए हैं डॉक्यूमेंट, जो जो आप लगाना चाहें वो लगा, जो भी जिसके आप योग्य हैं उसको आप ज़रूर लगाएं। अब आगे आपको बताते हैं ऑनलाइन आवेदन करने की प्रक्रिया। तो सबसे पहले आपको बोर्ड की वेबसाइट पर जाना होगा, H T T P slash U P P B P D dot G O V dot I N पर जाएँ आप। उसके बाद ऑनलाइन आवेदन को भरे जाने हेतु वेबसाइट पर दिए गए विस्तृत निर्देशों को भली भांति समझ लें और आगे बढ़ें। बोर्ड की वेबसाइट पर ऑनलाइन विज्ञापन के सम्मुख कैंडिडेट्स रजिस्ट्रेशन को क्लिक करने पर आवेदन का एक प्रारूप स्क्रीन पर प्रदर्शित होगा, जिसमें अभ्यर्थी वांछित सूचनाएं भरेंगे। आगे बढ़ने पर ऑनलाइन आवेदन करने का कार्य जो निम्नलिखित तीन स्टेप्स में किया जाएगा। सबसे पहला स्टेप है आपको पंजीकरण करना होगा। इस स्टेप में अभ्यर्थी बोर्ड की वेबसाइट पर प्रदर्शित कैंडिडेट्स रजिस्ट्रेशन को क्लिक करने पर प्राप्त फॉर्म सूचनाएं भरकर पंजीकरण करें तथा रजिस्ट्रेशन स्लिप प्रिंट कर अपने पास सुरक्षित रखें। ध्यान रखें कि अगले चरण में रजिस्ट्रेशन नंबर एवं पासवर्ड अभ्यर्थी को निर्धारित स्थान पर सही से प्रविष्ट करना होगा। द्वितीय चरण सेकेंड स्टेप में और भी जानकारियाँ भरनी होंगी। अभ्यर्थी को प्राप्त रजिस्ट्रेशन नंबर पर पासवर्ड लॉगिन करके फॉर्म में मांगी गई समस्त जानकारी बिना त्रुटि भरनी होगी। समस्त जानकारी भरने के उपरांत अभ्यर्थी को अपनी नवीनतम रंगीन फोटो, हस्ताक्षर, अधिमानी एलिजिबिलिटी जो भी है उनका, अभिलेखों की स्कैन कॉपी, आरक्षण हेतु सीमा छूट के दावे संबंधी अभिलेख, अभिलेखों की स्कैन कॉपी अपलोड कर सभी घोषणाओं को भली भांति पढ़कर सबमिट करना अनिवार्य होगा। अभ्यर्थी यह भी ध्यान दें कि अपलोड की गई स्कैन कॉपी तथा दी गई सूचना फीस पेमेंट करने से पूर्व भली भांति पुनः जांच लें। आवेदन सबमिट पर क्लिक करने के पहले अभ्यर्थी को किसी सूचना स्कैन कॉपी को संशोधित या फिर एडिट करना है तो हर सेक्शन के आगे दिए गए एडिट बटन को क्लिक करके संशोधित कर सकते हैं। अभ्यर्थी द्वारा भरी गई सारी जानकारी लॉगिन में सेव रहेंगे तथा फीस पेमेंट की तरफ बढ़ने से पहले सुनिश्चित कर लें कि दी गई जानकारी सही है, अन्यथा आवेदन सबमिट होने के पश्चात किसी भी प्रकार के सुधार संशोधन का अवसर नहीं दिया जाएगा। फीस पेमेंट के सक्सेसफुल होने के पश्चात अभ्यर्थी का आवेदन पूर्ण माना जाएगा और अभ्यर्थी अपने एप्लीकेशन फॉर्म तथा फीस रसीद को प्रिंट कर सकता है। तीसरे स्टेप में है अभ्यर्थी ई चालान, internet banking, credit card, debit card, UPI माध्यम से निःशुल्क निर्धारित निःशुल्क नहीं निर्धारित शुल्क का भुगतान तत्काल कर सकता है। यदि चालान ई चालान के माध्यम से शुल्क का भुगतान करना हो तो अभ्यर्थी भारतीय स्टेट बैंक का ई चालान प्रिंट कर लें। शुल्क का भुगतान करने के बाद अभ्यर्थी को एक ट्रांजैक्शन आईडी प्राप्त होगी, जिसका उपयोग कर अभ्यर्थी फॉर्म का तीसरा भाग तत्काल भर सकता है। यदि किसी कारण से अभ्यर्थी निर्धारित शुल्क का भुगतान तत्काल नहीं कर पाता है तो शुल्क जमा करने की निर्धारित अवधि में उसका भुगतान कर सकता है।
आगे बढ़ने पर यहाँ दिया गया अपनी रंगीन फ़ोटो और हस्ताक्षर को आवेदन में उल्लेखित निर्धारित स्थान पर स्कैन करें। इसमें ध्यान देना चाहिए आप लोगों को कि आपके जो चेहरे की छवि है वो स्पष्ट देने की जो आपको फ़ोटो है एकदम साफ साफ होना चाहिए, कोई चमक या छाया उस पर नहीं होना चाहिए और वो नया फ़ोटो होना चाहिए, छः महीने के भीतर लिया गया होना चाहिए। कंधे आपके साफ दिखने चाहिए, जो पीछे का रंग है वो सफ़ेद हो या फिर हल्के ग्रे रंग हो, उसकी शादी माने जो पीछे जो भी बैकग्राउंड है वो आपका सादा होना चाहिए या फिर वाइट रंग का होना चाहिए। ठुड्डी से शिखर तक साफ दिखता हो तथा लगभग सेवेंटी परसेंट भाग आच्छादित करता, मतलब सभी जब फोटो जो भी हो आपका साफ साफ होना चाहिए, मुंह बंद होने चाहिए, आंखें खुली होनी चाहिए और दोनों कान के दोनों किनारे साफ साफ दिखते होने चाहिए, दोनों कान भी दिखते चाहिए। आप कैमरे में आप सीधा देखेंगे। चश्मा पहनने की स्थिति में आंखें साफ दिखनी चाहिए और ग्लास रंगीन नहीं होना चाहिए। फोटो में टोपी, मफलर आदि धारण नहीं करना चाहिए और ये सभी चीज़ बातें ध्यान से आपको ये फ़ोटो अपना लेकर के आप वहाँ पे अपलोड करेंगे। यदि ये सब आप नहीं करते हैं तो ऑनलाइन सिस्टम स्वीकार आपका नहीं करेगा फॉर्म। एक बार आवेदन सबमिट पर क्लिक करने के बाद उसमें कोई संशोधन नहीं किया जा सकता। ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने हेतु विस्तृत निर्देश बोर्ड की वेबसाइट पर यथा समय उपलब्ध रहेंगे। यहाँ पे कुछ महत्वपूर्ण बिंदुएं और दी गई हैं। जो अभ्यर्थी आवेदन के समय किसी शासकीय सेवा में है उन्हें आवेदन करने से पूर्व अपने नियोक्ता द्वारा निर्गत अनापत्ति प्रमाण पत्र नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट जिसे कहते हैं उसे प्राप्त करना होगा। अभ्यर्थी आवेदन पत्र की यथार्थता और पूर्णता के व्यक्तिगत रूप से अकेले ही उत्तरदायी होगा। यदि किसी अभ्यर्थी का आवेदन पत्र अपूर्ण होता है या फिर दोषपूर्ण होता है या अयथार्थ सूचना से युक्त है तो आवेदन पत्र को निरस्त किया जा सकता है। और यहाँ पे अन्य कई चीज़ें दी गई हैं, आप इसको विस्तृत रूप से पढ़ सकते हैं। बोर्ड का निर्णय ही अंतिम निर्णय होगा। और लिखित परीक्षा का सिलेबस यहाँ पे दिया गया है। सामान्य हिंदी सौ अंकों का, ये आपको ऊपर बता चुके हैं। मूल विधि संविधान या समा, सामान्य ज्ञान जो आएगा सौ अंकों का आएगा। मैथ्स जो आएगा आपका सौ अंकों का आएगा। और यहाँ पे तार्किक परीक्षा रीजनिंग जो है वो सौ अंक का आएगा। पूर्णांक इसका है पूरा टोटल चार सौ अंक। यहाँ पे नीचे सभी सिलेबस दिए गए हैं, सामान्य हिंदी, संविधान, सामान्य ज्ञान, मूल विधि, संविधान, सामान्य ज्ञान, ये सभी आपका सिलेबसों को दिया गया है। यहाँ पे आप इसको आराम से पढ़ लेंगे।
इस प्रकार से नीचे आने पर यहाँ पर प्रारूप दिए गए हैं, जो जो अपना लगाएंगे ऊपर वो इसी फॉर्मेट पे होना चाहिए। आप यहाँ से इसको देख सकते हैं और इसी को प्रिंट मारकर या इसी प्रारूप में आप बनवाएंगे फॉर्म, उसको अपलोड करेंगे। तो ये रहा आज का वीडियो। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें और इसको शेयर करें जिसको इसका ज़रूरत हो, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। Thank you for watching.